Welcome to 2IITians friends, आज हम एक नए चैप्टर को स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम मिश्र समानुपात है। इसमें क्या होगा, आपको दो तरह के अनुपात पढ़ने को मिलेंगे, जिसमें क्या है कि एक सीधा अनुपात है और एक विलोपन। मतलब इसमें होता क्या है कि आपसे हम कहें कि 5 कलमों का मूल्य 6 रुपए है, तो 10 कलमों का कितना होगा? तो जाहिर सी बात है यहाँ दोगुना तो ये भी दोगुना, यानी इतने रुपए हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि संख्या में क्या हुआ, यहाँ पे अगर हम संख्या बढ़ाई तो यहाँ भी संख्या बढ़ गई, यहाँ पे हमने संख्या को बढ़ाया तो यहाँ भी संख्या बढ़ गई। तो सीधा अनुपात जो होता है उसमें सीधा इफेक्ट पड़ता है। मतलब अगर हम किसी चीज को यहाँ पे बढ़ाते हैं तो यहाँ पे भी वैल्यू बढ़ जाती है, अगर यहाँ पे किसी चीज को घटाएंगे तो यहाँ पे वैल्यू घट जाएगी। तो ये जो सीधा अनुपात बढ़ता है इसको हम कहते हैं सीधा अनुपात। इसी तरीके से जो विलोपन अनुपात है उसमें क्या है, उसमें चीजें क्या होती हैं कि आप इसमें इसको बढ़ाएंगे तो ये घटेगा और इसको जब हम घटाएंगे तो ये बढ़ेगा। मतलब आप कर सकते हैं ऐसे उसको, जैसे हमने कहा कि 5 व्यक्ति हैं, किसी काम को 12 दिन में कर रहे हैं, तो कह रहा है कि अब वही 3 व्यक्ति इस काम को कितने दिन में करेंगे, उसने ये पूछा है। तो हम कहेंगे कि यहाँ पे जो हमारा काम निकल के आएगा, तो आप देख लीजिए 5 आदमी थे वो 12 दिन में कर रहे हैं, तो 3 आदमी होंगे तो ज्यादा दिन लगेगा यहाँ पे, मतलब 12 प्लस ही लगने वाला है, जो काम लगेगा वो 12 प्लस ही होगा, इतने दिनों में पूरा कर पाएंगे। तो आप यहाँ देखिए हमने क्या किया, यहाँ पे चीजें घटाई, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, वही चीज बढ़ गई। तो ये जो अनुपात आपका चलने लगता है, यहाँ पे घटाने पे वहां पे बढ़ेगा, यहाँ पे आप जब बढ़ाओगे तो वहां पे चीजें घटेंगी। तो इस अनुपात को हम बोलते हैं विलोमानुपात। तो इन सबका प्रयोग करते हुए हम क्या करेंगे, इस चैप्टर में आगे बढ़ेंगे। हमने करना यह है कि हम इसको ज्यादा से ज्यादा कोशिश ये करें कि एक ही मेथड से करने का प्रयास करें। तो आइए देखते हैं इन क्वेश्चंस को आगे करते कैसे हैं। जैसा कि आप पहला क्वेश्चन देख पा रहे हैं, इस क्वेश्चन में कहा गया है कि 12 पुरुष एक कार्य को 24 दिन में करते हैं। कह रहा है कि 8 पुरुष इसी कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे। तो यहाँ पे जो अनुपात दिया गया है वो ऐसा कह रहा है कि 12 पुरुष 24 दिन में कर सकते हैं, तो 8 पुरुष कितने दिन में करेंगे। तो इसको करने के लिए हमारे पास दो मेथड है। हम चाहें तो M1 D1 upon W1, M2 D2 upon W2, इससे कर सकते हैं। कैसे करना है ये देखिए जरा। अगर आपको वर्क दिया गया है तो आप यहाँ पे दोनों जगह वर्क रख सकते हो। अगर आपको व्यक्तियों की संख्या दी गई तो यहाँ पे रखेंगे, अगर आपको डेज दिए गए तो यहाँ पे रखेंगे। जो दिया गया सिर्फ उसी को रखना है। जैसे यहाँ पे वर्क नहीं दिया गया पहले क्वेश्चन में, तो हम क्या करेंगे, सिर्फ इसमें मान रखेंगे और इनके बराबर कर देंगे, क्योंकि वर्क जो है वही काम दूसरे व्यक्ति कर रहे हैं तो हम कहेंगे कि वर्क जो होगा वो बराबर होगा, इसलिए इसको नहीं रखा जाएगा। तो यहाँ पे हमें दे रखा है कि 12 व्यक्ति किसी काम को 24 दिन में कर रहे थे, हमें कहा गया है कि 8 व्यक्ति कितने दिन में करेंगे, तो हमें ये D2 का मान निकालना है यहाँ से। तो हम कहें कि ये 3 बार में कटेगा, तो यहां से आपका जो आ जाएगा वो इतने डेज निकलेगा। तो D2 का मान आ गया, मतलब 8 व्यक्ति जो होंगे वो उस कार्य को 36 दिन में पूरा करेंगे। तो इस तरह से जो आपका आंसर सही होगा वो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। अब अगर इसी क्वेश्चन को हम दूसरी तरह से लगाने का प्रयास करें तो हम क्या कर सकते हैं, हम कहेंगे यहाँ पे व्यक्तियों की संख्या, व्यक्ति, यहाँ पे लिखेंगे दिन, और यहाँ पे जो आएगा वो हमारा कार्य होगा। अगर हमें कार्य दिया गया है तो ये मेथड भी सीखते हैं। तो यहाँ पे उसने हमसे ये कहा था कि पहले जो व्यक्ति थे वो 12 थे, कितने दिन में काम करते थे, 24 दिन में। जो काम है वही सेम काम दूसरी बार भी हो रहा है, तो आप यहाँ 1 रख भी सकते हो या फिर आप कार्य को ना रखें क्योंकि इसमें कार्य नहीं दिया गया, तो यहाँ हम इसको नहीं रखेंगे। अगर देता तो क्या करते, ये जो कार्य हमारा होता है उसको हम अगले सवाल में सीखेंगे। अब कह रहा है कि 8 व्यक्ति इसे कितने दिन में कर पाएंगे, तो हम कहें कि इसका गुणा इसके साथ, इसका गुणा इसके साथ, ये गुणा इसके साथ होगा, ये गुणा इसके साथ होगा और बराबर करके रख देंगे। तो यहां से ये 12 और गुणा में 24 बराबर में जो होगा वो 8 इंटू एक्स। तो फिर से वही बनता हुआ नजर आ रहा है जो यहाँ पे बना था। तो यहाँ पे x की वैल्यू निकली थी, यहाँ पे d की वैल्यू निकलेगी, तो बात वही है, यहाँ से 3 आ जाएगा और ये x की वैल्यू आ जाएगी आपकी 36 दिन के बराबर। तो इस तरह से हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। आइए दूसरे क्वेश्चन को करते हैं। अगले क्वेश्चन से आपको कह रहा है कि 120 मजदूर 15 दिन में कार्य समाप्त करते हैं, इसी कार्य को 10 दिन में समाप्त करने के लिए कितने मजदूर लगेंगे। तो हमसे कहा गया है, अब यहाँ पे हम देखें मजदूरों की संख्या क्या है या व्यक्तियों की संख्या क्या है, बात एक ही है। तो यहाँ पे जो होंगे वो मजदूर रखेंगे और यहाँ पे दिन, और कार्य दिया नहीं गया कि कितना कार्य, तो वो नहीं रखेंगे। यहाँ पे मजदूरों की संख्या उसने पहले दी है, वो कह रहा है 120 मजदूर हैं, तो 120 हमने यहाँ रख दिया। ये काम 15 दिन में होता है। अब कह रहा है इसी काम को हम 10 दिन में करवाना चाहते हैं तो कितने मजदूर लगेंगे। तो हम कहें इसका गुणा इसके साथ और इसका गुणा इसके साथ और दोनों को बराबर कर देंगे। तो यहां से 120 गुणा 15 बराबर 10 गुणा x। तो यहां से आप इसको करेंगे तो यहां जो आपका निकल के आएगा वो आ जाएगा 30 3 और ये 180। तो x की वैल्यू जो आ गई, यानी मजदूर जो अब लगेंगे इसी काम को 10 दिन में करने के लिए वो होंगे 180। तो यहां से आप इस तरीके से कर सकते हैं, वो मेथड भी चाहें तो वो भी आप लगा सकते हो, उससे भी ये हो जाएगा। तो इस तरह से आपका जो ऑप्शन नंबर बी होगा वो करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन में कह रहा है 18 बच्चे एक कार्य को 12 दिन में, कह रहा है इसी कार्य को 8 दिन में समाप्त करने के लिए कितने बच्चे लगेंगे। तो यहाँ पे हमें यही बताना है कि 18 बच्चे हैं तो हम कहें जो बॉयज हैं वो 18 हैं और जो टाइम यानी डे लग रहे हैं वो हमारे कितने हैं, 12 दिन का टाइम लग रहा है। अब कह रहा है कि इसी काम को 8 दिन में पूरा करने के लिए, तो 8 दिन में पूरा करना है तब कितने बच्चे लगेंगे। तो यहां से फिर से वही हमें करना है, 18 गुणा 12 और बराबर में वैल्यू रहेगी 8 इंटू एक्स की। अब यहाँ पे हम एक चीज का ध्यान रखेंगे अभी आगे चल के, यहाँ हम करेंगे तो ये 2 और ये 3 बार, यहाँ से इसको कट करेंगे तो ये 9, तो x की वैल्यू जो निकल के आएगी वो आ जाएगी 27 के बराबर। यानी अब हमें जो बच्चे जरूरत होंगे वो 27 बच्चे अगर काम करें तो उसी काम को 8 दिन में समाप्त कर सकते हैं। अब अगर उसने ये पूछा होता, अभी तो ये हमारा आंसर आ गया और ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो गया। अब अगर उसने ये पूछा होता कि भाई कितने बच्चे अधिक लगेंगे, तो उसका मतलब ये है कि पहले जो लग रहे थे उसमें कितने और बच्चे ऐड करने पड़ेंगे। तो आप देख लीजिए पहले 18 बच्चे काम कर रहे थे, अब बच्चे काम कर रहे हैं टोटल 27, तो कितने बच्चे बढ़ गए, 9 बच्चे बढ़ गए। तो कभी कभी ये भी पूछ लेता है कि 18 बच्चे काम करते हैं 12 दिन में उसी को, अब कितने बच्चे बढ़ा दिए जाएं उसी में, तो 8 दिन में काम पूरा होने लगे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ 18 प्लस एक्स लिखने लगते हैं, तो यहाँ से आप वैल्यू फाइंड करोगे 9 आ जाएगा। तो इस तरह से भी क्वेश्चन आपसे पूछता रहता है। आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं।
अगले क्वेश्चन में कहा है कि 56 व्यक्ति किसी कार्य को 24 दिन में, तो जो 56 व्यक्ति हैं वो किसी कार्य को 24 दिन में समाप्त कर रहे हैं। अब कह रहा है कि 42 व्यक्ति उसी कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे, तो 42 व्यक्ति जो हैं वो उसको कितने दिन में समाप्त करेंगे, तो भाई हम यही तो करते आ रहे हैं, इसका गुणा इसमें, तो यहां से आ जाएगा 56 गुणा 24, ये वैल्यू बराबर होगी 42 गुणा x के। तो यहां से आप कट करो तो 7 से इसको कट करोगे यहाँ 6 आएगा और यहाँ 8 आएगा। 6 से इसको कट करोगे तो ये 4 टाइम्स कटेगा। अब आप देख पा रहे हो कि यहाँ से 8 चौक 32, तो इसको अब कितने दिन लगने वाले हैं, 32 दिन का टाइम लगेगा, तब ये काम पूरा कर पाएंगे। कौन, ये 42 व्यक्ति जो हैं इसको। तो आप देख पा रहे हो जैसा कि आपका आंसर ऑप्शन नंबर ई सही होगा, जिसमें कहा गया है इनमें से कोई नहीं। अब इसके बाद इस क्वेश्चन में आपसे कह रहा है कि एक कैंटीन में एक सप्ताह के लिए 338 किलोग्राम चावल की आवश्यकता हो, तो 49 दिन के लिए कितना चावल मतलब वहां पे चाहिए। तो उसने ऑप्शन दे रखे हैं कई सारे आपको। तो यहाँ पे आप देखिए उसने कहा कि एक सप्ताह के लिए 238 किलोग्राम चावल चाहिए आपको। तो 238 किलोग्राम अब हमारे लिए क्या हो गया, अब ये हमारे लिए कार्य हो गया। तो कह रहा है एक सप्ताह के लिए, तो दिन कितने लग रहे हैं, यहाँ पे व्यक्तियों की संख्या नहीं दी गई है, यहाँ पे दिन लग रहे हैं 7, एक सप्ताह 7 दिन। और यहाँ पे जो हमें वर्क दिया गया है वो कह रहा है कि इतने किलोग्राम, और उसके बाद कह रहा है कि यही काम अगर हम 49 दिन के लिए करें तो कितने किलोग्राम चावल की आवश्यकता होगी। तो हम कहते हैं x kilogram चावल की आवश्यकता होगी। अब आपको ध्यान ये देना है यहाँ पे कि जब भी आपको वर्क दिया जाए तो उसको हम क्या करते हैं, क्रॉस गुणा कराते हैं, या फिर आप ये कह लें कि भाई इसको हम पलट देते हैं, या आप सीधा इसका क्या करें, क्रॉस गुणा कराएं, इसका इसमें, इसका इसमें, और दोनों को बराबर कर दें। तो यहां से हम ये बोलेंगे 7 into x are equal to 49 238। अब यहां से आप देख पा रहे हो कि इसको 7 से कट करें, यहां 7 आ जाएगा, 7 का गुणा बस इसमें करा दे तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। तो यहां से ये आ जाएगा 6 5, और ये हो गया 6 2, और ये हो गया 6, इतना यहां से इतने किलोग्राम। तो अब आप देख पा रहे हो कि आपके आंसर में ये ऑप्शन कहीं पे भी नहीं है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर ई जो होगा, ऑप्शन नंबर ई जो होगा वो आपका करेक्ट होगा, जिसमें कह रहा है इनमें से कोई नहीं।
अगले क्वेश्चन में कह रहा है आपसे कि 10 नल एक टंकी को भरते हैं जिसमें उनको टाइम लगता है 24 मिनट का। अब कह रहा है कि 2 नल खराब हो जाएं तो शेष नल इस टंकी को कितनी देर में भरेंगे। तो हमने कहा कि जो आपके नल हैं वो 10 हैं और इनको टाइम जो लगता है वो 24 मिनट का टाइम लग रहा है। आप देखिए मिनट में टाइम निकला है तो जो हमारा आंसर निकलेगा वो भी मिनट में ही निकलेगा। अब उसने कहा 2 नल खराब हो गए, इसका मतलब नल कितने बचे 8। अब उनको टाइम क्या लगता है हमें यही बताना है। तो हम सीधा इसका गुणा कराएंगे और बराबर कर देंगे। तो हम कहेंगे यहाँ से इतना बराबर होगा 8 गुणा x के, तो यहाँ से इसको कट करेंगे तो आएगा 3। तो ये 30 मिनट का जो टाइम लगेगा वो 8 नल को भरने में लगेगा। तो इस तरह से जो आपका आंसर सही होगा वो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन में आपसे कह रहा है कि यहाँ पे एक पानी की टंकी है जिसका 4/9 भाग वो 15 मिनट में भर सकते हैं। कह रहा है कि बाकी टंकी को भरने में कितनी देरी लगेगी। तो यहां से आप देख रहे हो तो उसने कहा कि एक टंकी है, तो हम क्या करें, यहाँ पे हमें टाइम दिया गया और वर्क दिया गया। तो हमसे कहा गया है कि 4/9 भाग जो है वो हमारा 1 मिनट में भर रहा है, तो 1 मिनट का टाइम लगता है। अब वो कह रहा है कि शेष टंकी को भरने में कितना टाइम लगेगा। तो शेष टंकी बची कितनी, 9 से हमने 4 भाग भर दिए तो 5 भाग बचे यहाँ पे, और इसको भरने में टाइम क्या लगेगा हमें ये बताना है। तो अब आप देखिए यहाँ पे हमें वर्क दे रखा है, तो हम क्या करते हैं जब भी वर्क दे रखा होता है तो हम क्रॉस गुणा कराते हैं, तो मतलब इसका इसके साथ और इसका इसके साथ दोनों को बराबर कर देते हैं। तो 1 × 5/9 और यहां से 4/9 × x, तो 9 से 9 कट हो जाएगा, ये आपका आ जाएगा 5/4। तो इतना टाइम आपको लगने वाला है। तो इस तरह से जो आपका ऑप्शन सही होगा ये मिनट में है, क्योंकि यहाँ पे भी वैल्यू 1 मिनट में दी गई थी तो ये भी मिनट में निकल के आएगा। तो इस तरह से जो आपका आंसर सही होगा वो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। इस बार भी आपको कुछ वैसा ही क्वेश्चन दिख रहा है। इसमें कहा गया है कि एक पानी की टंकी का 3/16 भाग 15 मिनट में भर जाता है। कह रहा है कि बाकी टंकी कितनी देर में भरेगी। तो आपको ये बताना है। हमने कहा कि भाई कोई टंकी है उसका 3/16 भाग भरने में 15 मिनट का टाइम लगता है, ठीक है। इसके बाद कह रहा है कि जो बचा हुआ है, तो कितना बचा, 16 में 3 हमने भर दिया तो 13/16 भाग बचा हुआ है अभी टंकी का, और वो भरना है हमें। तो यहाँ पे देखिए आपको टाइम दे रखा है और वर्क दे रखा है। तो हमने कहा है कि जब भी आपको वर्क दिया जाए तो आप हमेशा क्रॉस गुणा कराएंगे, तो इसका इस और इसका इसके साथ गुणा कराइए तो जरा, तो यहां से आ जाएगा 15 गुणा 13/16 और यहां से आ जाएगा यक्स गुणा 3/16। अब यहां से आप 16 को 16 से कट कर देंगे, 3 से ये कटेगा तो यहाँ 5 आ जाएगा, तो इसका गुणा आप कराएंगे तो कितना आ जाएगा 65 मिनट। देखो यहाँ पे मिनट भी बोल सकते हैं, 1 घंटा 5 मिनट भी बोल सकते हैं। तो जैसा कि आपका आंसर दे रखा है उसने 65 मिनट में दे रखा है, तो हम कहेंगे कि इस तरह से हमारा जो ऑप्शन सही होगा, यहाँ से ये x की वैल्यू आ गई, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट होगा। अब इसी क्वेश्चन को अगर हम थोड़ा सा मॉडिफाइड करें, यहाँ से देखें कि देखो यहाँ पे 16 कट रहा है, जैसे कि उस पिछले वाले क्वेश्चन में भी यहाँ पे 9 था तो वो भी कट रहा था। तो हम क्या करें, अब इसको रखना ही बंद कर दें, मतलब हम इस तरह से बोलने लगे कि यहाँ पे जो हमने किया है, अब देखिए हम इसको किस तरीके से कर सकते हैं। जैसे हमने कहा यहाँ टाइम है तो 15 मिनट का टाइम उसने दिया और कहा कि किसी टंकी का 3/16 भाग भरता है, तो हम यहाँ सिर्फ 3 ही रखें और हम ये ध्यान में रखेंगे 16 भाग टोटल था, उसमें से 3 भर चुके हैं तो बचे कितना 13 है, तो हम यहाँ पे 13 ही रखेंगे। अब हमारा 16 पूरा हो गया। देखिए जरा आप, तो जो नीचे वैल्यू दी जा रही है वो बराबर भी हो जानी चाहिए। अब यहाँ से x की वैल्यू आ गई, इसका गुणा इसमें, इसका गुणा इसमें करा लें आप, तो यहाँ से जो आएगा वो 15 गुणा 13 और यहाँ से जो आएगा वो x गुणा 3। तो 3 से आप जब इसको कट करोगे तो यहाँ आ जाएगा 5, तब भी आपका जो निकल के आएगा वो 65 मिनट ही निकल के आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि आपको ये 16 रखने की भी जरूरत अब नहीं है। अब आप कभी कभी करते क्या है कि यहाँ से आप जैसे ये लिख रहे हैं कि 3/16, सॉरी इसको यहाँ करते हैं, जैसे आपने कहा कि 3/16 आया आपका, अब इसका शेष भाग निकालना है तो आप इसको 1 से लेस करते हो, तब लेस करते हो तो यहाँ से 13 ये करने के बाद उसके बाद आपका कहीं 13/16 निकल के आएगा। तो हमें ये सब इतना टाइम नहीं निकालना है, हमें सीधा सीधा यहाँ पे 3 और ये रख देना है। जब आपको नीचे वाली वैल्यू बराबर भी करके देख लेनी है, 16 के बराबर भी आ जाना चाहिए। तो इस तरह से हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं।
अगले क्वेश्चन में आप देखिए जरा, इस क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि एक आदमी किसी काम को एक दिन में पूरा कर सकता है तो कह रहा है 5 आदमी मिलकर 5 गुने काम को कितने दिन में करेंगे। तो यहाँ पे आप जरा ध्यान दीजिए, आपसे कहा गया है कि जो व्यक्तियों की संख्या है, फिर कुछ टाइम लग रहा है और कुछ वर्क भी हो रहा है। तो वो कह रहा है कि एक व्यक्ति एक दिन में, मान लिया हमने कि कोई काम एक था उसको कर लिया उसने, अब कह रहा है कि 5 व्यक्ति कितने दिन में जो काम आपके पास पहले था उसका 5 गुना काम करेंगे। तो अब आपको करना यह है कि ये वाली जो वैल्यू होती है इनका तो हम डायरेक्ट गुणा कराते हैं, मतलब इसका गुणा इसके साथ, लेकिन वर्क में क्या होता था, क्रॉस गुणा कराते थे, तो इसका इसके साथ गुणा करा के तब इसके साथ गुणा कराएंगे। हमने कहा कि आप ये करिए और इधर आपको क्या करना है, आपको ये करना है। मतलब ये हुआ कि आप इसका इसके साथ और फिर इसका गुणा, बराबर में आप इसको और इसको और इसको रख दें। तो यहां से देखिए 1 इंटू 1 इंटू 5 और यहां देखिए इसको और इसको, तो 5 इंटू एक्स इंटू 1। तो यहां से आप जब वैल्यू निकालोगे तो x की वैल्यू जो आएगी वो एक ही निकल के आया। x था क्या, हमारा दिनों की संख्या थी, तो कितने दिन इसको लग रहे हैं, एक दिन का ही टाइम लगेगा। अब देखिए यहाँ पे एक दिन का टाइम, अगर हम चाहते तो इसको ऐसे भी कर सकते थे कि एक व्यक्ति एक दिन में एक काम कर लेता है, वो काम अगर 5 गुना हो तो 5 व्यक्तियों की आवश्यकता पड़ेगी, एक ही दिन में हो जाएगा। तो देखिए जो आपका कार्य है वो 5 गुना हो गया, तो व्यक्तियों की संख्या को तो हमने बढ़ा दिया, तो यहाँ से भी ये हो सकता था, तो टाइम एक ही दिन का लगेगा। इस तरह से जो आपका आंसर आएगा वो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन में आपसे कह रहा है यहाँ पे एक कैंप में 1600 व्यक्तियों के लिए 60 दिन का भोजन सामग्री यहाँ पे उपस्थित है, लेकिन कह रहा है कि इस कैंप में 1200 लोगों ने ही भाग लिया। तो कह रहा है कि अब ये सामग्री कितने दिन चलेगी। तो अब आप देख लीजिए कि 1600 व्यक्ति अगर 60 दिन रहते तो ये पूरा भोजन चल सकता था। तो व्यक्तियों की जो संख्या है वो 1600 है और ये जो सामग्री है वो 60 दिन तक चलती। अब 1200 लोगों ने ही भाग लिया तो ये जाहिर सी बात है ज्यादा दिन चलेगी। तो आप ये देख लीजिए कि इसको इसके साथ, इसको इसके साथ, तो हम कहेंगे 1600 इंटू 60 और यहाँ 1200 इंटू एक्स, 00 से 00 ये कट हो गया, यहाँ 12 पंचे 60 ये आ गया। तो यहां से जो निकल के आया वो इतने डेज, मतलब ये है कि अब वो देखिए तब 60 दिन चलता, लेकिन अब क्या चलेगा, अब 80 दिन चलेगा, यानी 20 दिन ज्यादा चलेगा क्योंकि व्यक्ति जो है वो कम आ रहे हैं। तो इसलिए आपका आंसर जो होगा वो आएगा 80 दिन। तो इस तरह से जो आपका आंसर आएगा वो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा।